पाँच मई यानी आज एक फ़िल्म रिलीज हो रही है जिसका नाम है the kerala story. इस फिल्म का ट्रेलर आने के बाद से ही इस पर और इसकी कहानी पर काफ़ी विवाद और बवाल हो रहा है। इस फिल्म को कुछ लोग केरल में हुए एक सच्ची कहानी बता रहे हैं तो कुछ लोग गलत और फेक। हालांकि ख़ुद इस फिल्म के डायरेक्टर ने इसे एक ट्रू स्टोरी, एक सच्ची घटना पर आधारित बताया है। अब इनकी बातों में कितनी सच्चाई है और कितना झूठ है, ये सब कुछ सारी हकीकत आज इस video में आपको मालूम होने वाला है। बस आप बने रहें इस वीडियो के साथ। हो सकता है दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए क्योंकि मैंने इसमें पूरी डिटेल्स कवर करने की कोशिश की है। Assalam o alikum dosto, Main Sarwar Haider Quraishi स्वागत करता हूं आपका think Honesty pariwar में। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं Sudipto Sen. जब इनसे यूट्यूब के एक channel the festival of Bharat पे एक इंटरव्यू के दौरान पूछा गया कि उन्हें इस फिल्म में दिखाए गए 32,000 लड़कियों के धर्म परिवर्तन का आंकड़ा कहाँ से मिला, इस पर Sudipto Sen ने बताया कि ये आंकड़ा उनका नहीं है बल्कि केरल के पूर्व मुख्यमंत्री Oman Chandi का है। उनका कहना था कि 2010 में Oman Chandi ने विधानसभा में एक रिपोर्ट पेश की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि राज्य से हर साल लगभग 2800 से 3200 लड़कियां इस्लाम धर्म अपना रही हैं। तो इससे 10 सालों का अंदाज़ा लगा लें, यानी मल्टीप्लाई कर लें। है ना अजीब? इससे भी ज़्यादा अजीब बात है दोस्तों, ज़रा गौर से सुनिएगा। मीडिया रिपोर्ट ये कहता है कि Oman Chandi ने 2010 में नहीं बल्कि 25 जून 2012 में इस मसले पर बयान दिया था। इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट में इस बयान का जिक्र भी मौजूद है जिसमें लिखा है कि 25 जून को केरल के मुख्यमंत्री Oman Chandi ने विधानसभा में ये बताया कि 2006 से राज्य में 6 साल के अंदर 2667 लड़कियों ने इस्लाम कबूल किया था। यहाँ फिल्म के डायरेक्टर का बयान पूरी तरह से गलत साबित हो जाता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है दोस्तों कि यहाँ उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा कि हर साल 2800 से 3200 लड़कियाँ इस्लाम धर्म अपना रही हैं, बल्कि उन्होंने जो आंकड़ा दिया वो साढ़े छः साल का था, यानी इन साढ़े छः साल के अंदर 2667 लड़कियों ने इस्लाम कबूल किया था। बात और भी इंटरेस्टिंग तब हो जाती है दोस्तों जब एक इन, इसी इंटरव्यू के दौरान ही होस्ट के एक सवाल पर Sudipto Sen ये भी खुलासा कर जाते हैं कि उनके सामने ही कैमरे पे Oman Chandi ने इस बात से इनकार किया कि केरला में कभी ऐसा कुछ हुआ था। <laughs> अब इन सारी जानकारी को सुनने के बाद आपको क्या लग रहा है दोस्तों, किस तरह एक झूठ को सच साबित करने की नाकाम कोशिश की जा रही है। बिना पुष्टि किए बगैर किसी तहकीकात के एक ऐसी विवादित कहानी वाली झूठी फिल्म जो अपने साथ सच का लेबल लगाकर हमारे बीच आ जाती है, जिसकी वजह से समाज का माहौल ख़राब होने लगता है।
इस फिल्म की वजह से हमारे देश समाज में नफ़रतों का बाज़ार गर्म हो रहा है। समाज के दो तबकों में बदगुमानियाँ फैल रही हैं। कितना ज़्यादा गलत है ये सब कुछ। वैसे मैं आपको सच बताऊं दोस्तों, अपने थॉट्स आपके साथ शेयर करूं तो इस फिल्म के बनाने वालों का और इसमें सपोर्ट करने वालों का मकसद सिर्फ और सिर्फ देश में दो समुदायों के बीच नफ़रतें फैलाने, धर्म, मजहब, जात पात के मुद्दों को और ज़्यादा हवा देना है। क्योंकि आजकल की ये राजनीतिक पार्टियां हमारे अपने ही देश के अपने नेता लोग अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए या अपने यानी अपने स्वार्थ के लिए हम देशवासियों के साथ बहुत बड़ा खेल खेल रही हैं। ये बात अच्छे से समझ लें कि ये सब एक साजिश है, एक प्रोपागंडा है देश के लोगों में फूट डालने का, यानी डिवाइड एंड रूल। जिस पॉलिसी के तहत अंग्रेज़ों ने हम पर सैकड़ों साल राज किया, हुकूमत की, हमें गुलाम रखा, इसी नीति, इसी पॉलिसी के तहत अब ये आज के नेता लोग हम पर राज करने की कोशिश कर रहे हैं। और इस पॉलिसी का सीधा सा मतलब यही है कि फूट डालो और राज करो। ये लोग कभी हम देशवासियों को एक नहीं होने देंगे। और याद रखें दोस्तों, जब तक हम सब एक नहीं होंगे तब तक हमारा देश भारत दुनिया के नक्शे पर इतना मजबूत और ताकतवर शायद ना हो पाएगा जितना हो सकता है। अब फैसला हमें करना है कि हमें कैसा देश चाहिए, नफ़रत की आग में जलता हुआ या दुनिया के नक्शे पर उभरता हुआ, खिलता हुआ। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कुछ शिकायत करनी है या कोई राय देनी है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें। और अगर कुछ पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे हमें और बेहतर करने का हौसला मिलता है। मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए रखें अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज़।